हे गाइज नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel exam Adda for study channel पर। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती third counselling का शासनादेश जारी कर दिया गया है। छात्रों के लिए दोस्तों दुख भरी खबर है और साथ में बाईस हज़ार सीटों के लिए महत्वपूर्ण अपडेट है। आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों, आप लोग अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। ये वीडियो आप लोगों के लिए दोस्तों बहुत ही टर्निंग पॉइंट होने वाला है, इसलिए हर एक पॉइंट को आप लोग अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि बाद में आप लोगों को परेशानी ना हो। दोस्तों हम किसी तरीके का दोस्तों ऐसा हम नहीं चाहते हैं कि हमारे जो साथी हैं, हमारे जो भाई बहन हैं, वो बाद में चलकर अपने channel exam Adda for study channel पर ब्लेम लगाएं कि सर आपने ऐसा कहा था तो ऐसा क्यों हो रहा है। तो आप लोग दोस्तों सच का सामना कीजिए कि आप लोग जिस विभाग में जा रहे हैं, शिक्षा विभाग में, वो विभाग किस तरीके का काम करता है। आगे बढ़ने से पहले जो भी नए सदस्य पहली बार अपने चैनल के साथ जुड़ रहे हैं तो आप लोग अपना channel exam Adda for study channel subscribe कर लीजिए, आइकन बेल प्रेस कर लीजिए। इस चैनल के माध्यम से आप सभी को सच का सामना करने की दोस्तों जो बारीकियां हैं वो समझाई जाती हैं और साथ में शिक्षक भर्ती से जुड़ी छोटी से छोटी जानकारी मुहैया कराई जाती है। दोस्तों दोस्तों पहला खबर जो है, इस खबर से आप लोग समझ जाएंगे कि उत्तर प्रदेश की माननीय योगी सरकार या कहें शिक्षा मंत्री जी किस तरीके से काम कर रहे हैं। अब झांसी ज़िले के डीएम की एक चिट्ठी वायरल हो रही है, जिसमें बताया गया कि चुनावी ड्यूटी करते हुए छत्तीस लोगों की मौत हुई। इसके बाद लोग सवाल उठा रहे हैं कि जब एक ही ज़िले में इतनी मौतें हुई तो यूपी में क्या हाल हुआ होगा। तो दोस्तों अभी कल ही की बात है, माननीय शिक्षा जो माननीय शिक्षा मंत्री जी हैं वो मीडिया चैनल पर आए, कहें कि हमारे जो पंचायत चुनाव हुआ उसमें सिर्फ तीन शिक्षक ही कोरोना संक्रमण की वजह से मारे गए हैं। और यहाँ तक जो शिक्षक जो साथी हैं, शिक्षक बंधु हैं, जिसका गुट बना रहता है दोस्तों, आप लोग जानते होंगे हर ज़िले में, वो लोग कह रहे हैं लगभग सोलह सौ शिक्षक मारे गए। हमारे यहाँ दोस्तों जो राजनीति की प्रकाष्ठा है दोस्तों बहुत ही नीचे स्तर पर है। हमारे यहाँ मौतों पर भी राजनीति की जाती है। जब शिक्षक चीख चीख कर कह रहे हैं कि हमारी कैजुअल्टी पंचायत चुनाव की वजह से, कोरोना संक्रमण की वजह से उनके परिवार वाले दोस्तों कह रहे हैं, तो माननीय योगी आदित्यनाथ जी को मानना चाहिए। हम दोस्तों जिस विभाग में जा रहे हैं उसकी बारीकी को भी समझना बहुत आवश्यक है, क्योंकि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में भी दोस्तों बहुत ज़्यादा झोल झाल हुआ था, जैसा आप लोग जानते होंगे। चाहे विकलांग भाइयों की बात की जाए तो उनकी सीटों को भी हजम कर लिया गया था इस उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में। शिक्षकों से, शिक्षकों के पाँच हज़ार से ज़्यादा पदों पर जल्द भर्ती के आदेश। सरकारी प्राइमरी स्कूलों के रिक्त पड़े पाँच हज़ार से ज़्यादा पदों पर जल्द भर्ती शुरू करने के निर्देश दिए गए हैं। बेसिक शिक्षा विभाग की अपर मुख्य सचिव रेणुका कुमार ने आदेश जारी करते हुए कहा कि एसटी वर्ग के एक हज़ार एक सौ तैंतीस पदों को एससी से भरा जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देखिए, एक हज़ार एक सौ तैंतीस पदों को एससी वर्ग से भरा जाएगा। यानी जो माननीय शिक्षा मंत्री जी कह रहे थे कि हम एक हज़ार एक सौ तैंतीस पदों को फॉरवर्ड कर देंगे, जनरल या ओबीसी या मतलब ओपन कर देंगे। दोस्तों, अब बात चल रही है जो हमारे एसटी भाइयों की जो एक हज़ार एक सौ तैंतीस पद रिक्त थे उसको एससी भाइयों में कन्वर्ट कर दिया गया है। यानी दोस्तों, ये होने जा रहा है कि इस भर्ती प्रक्रिया में एससी वाले जो भी हैं दोस्तों, सबका लगभग सिलेक्शन हो जाएगा। इसमें मार पड़ने वाली है ओबीसी भाइयों की भाइयों पर, क्योंकि दोस्तों लगभग ओबीसी वाले जो भाई बहन हैं चौरासी हज़ार लोगों ने क्वालिफाई किया था। कितने लोगों ने? चौरासी हज़ार से अधिक लोगों ने क्वालिफाई किया था। तो उसमें से दोस्तों तमाम ऐसे हमारे मित्र थे जो 105, 115 नंबर लाए, वो तो दोस्तों जनरल में क्वालिफाई कर जाएंगे। और जो हमारे कुछ भाई बहन रह जाते हैं उनके लिए दोस्तों प्रतिस्पर्धा बढ़ गई है इस उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में। दोस्तों एनआईसी के माध्यम से जल्द ही आवेदन पत्र लिए जाएंगे। इस भर्ती में मेरिट लिस्ट पहले से ही तैयार है। इस सूची में शामिल अभ्यर्थियों से ही कट ऑफ जारी करते हुए आवेदन लिए जाएंगे। समय सारणी बेसिक शिक्षा परिषद जारी करेगा। आदेश के मुताबिक एक हज़ार एक सौ तैंतीस पदों को एससी अभ्यर्थियों से भरा जाएगा। वहीं यदि विकलांग की तीनों श्रेणियों में पद रिक्त हैं और उस श्रेणी के अभ्यर्थी नहीं है तो दूसरी श्रेणी से भरा जाएगा। दोस्तों, इस जो पाँच हज़ार शिक्षक भर्ती की बात की जा रही है, हम और आप लोग आशा कर रहे थे लगभग सात हज़ार पदों पर। तो दोस्तों, ये जो न्यूज़ के माध्यम से कटिंग आप लोगों के सामने वायरल हो रही है दोस्तों, सरासर फेक है, या कहें इस पेपर वाले को दोस्तों कुछ मालूम ही नहीं है। जो पदों की संख्या होने वाली है दोस्तों, लगभग सात हज़ार पद होने वाले हैं। अभी दोस्तों बुलंदशहर में लगभग देखा जाए तो दो सौ ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनको नियुक्ति पत्र देने के बाद भी दोस्तों उनको टर्मिनेट कर दिया गया है, या कहें दोस्तों उनको निकाल दिया गया है। उनके क्वालिफिकेशन में दोस्तों गलती की वजह से ऐसे तमाम ज़िले हैं जहां से लोगों को निकाल कर बाहर किया जा रहा है। दोस्तों तो आप लोग बेफिक्र रहिए दोस्तों। और इस भर्ती प्रक्रिया में दोस्तों ये होने जा रहा है, जो थर्ड काउंसलिंग होने जा रही है, विकलांग भाइयों के लिए लगभग 900 से अधिक सीटें रिजर्व करने की बात चल रही है दोस्तों। क्योंकि सेकंड काउंसलिंग में जो विकलांग हमारे भाई बहन थे उनकी सीटों को हजम कर लिया गया। दोस्तों जैसा आप लोग जानते होंगे, लखनऊ में अनवरत उनका धरना प्रदर्शन जारी रहा। यहाँ तक हमारे जो विकलांग भाई हैं लाठी डंडा सब खाए इस माननीय योगी आदित्यनाथ जी की सरकार में दोस्तों, और खा भी रहे हैं और साथ में उनकी सीटों को भी हजम कर लिया गया है। अब बात करते हैं दोस्तों बाईस हज़ार सीटों को लेकर। तो दोस्तों जैसा आप लोग जानते होंगे, उत्तर प्रदेश माननीय योगी आदित्यनाथ जी की बात की जाए या बेसिक शिक्षा मंत्री जी की बात की जाए, उनके पास दोस्तों संवेदना नहीं है। या कहें जब ये मीडिया पर आते हैं बड़ी बड़ी बातें करते हैं कि हम ऐसा कर दिए, हम वैसा कर दिए, हम वैसा कर दिए, लेकिन जब आप लोग ज़मीनी स्तर पर उतर कर देखिए तो कोसों दूर हैं दोस्तों। चाहे स्कूल की बात की जाए, चाहे आपकी शिक्षक भर्ती की बात की जाए, उनहत्तर शिक्षक भर्ती, अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती, इतना फलूदा बना दिया गया है दोस्तों इस भर्ती का कि आप लोग जानते ही होंगे। और बाईस हज़ार सीटों को लेकर दोस्तों आपका अपना channel exam Adda for study channel दोस्तों मुहिम चला रहा है, तो आप लोग बढ़ चढ़कर भाग, भाग लीजिए दोस्तों। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को आप लोग अधिक से अधिक शेयर कीजिए दोस्तों। माननीय मुख्यमंत्री जी जो कहते हैं कि हमारे पास योग शिक्षक नहीं है, तो हमारे पास दोस्तों योग शिक्षक हैं, आप उनकी भर्ती कीजिए, आप उनको जल्द से जल्द नियुक्ति पत्र दीजिए और बाईस हज़ार सीटों को ऐड करने का आप लोग कष्ट करिए। दोस्तों इस भर्ती थर्ड काउंसलिंग में समान जो अभ्यर्थी हैं उनका दोस्तों देखा जाए तो अहित होने वाला है। समान अभ्यर्थी मतलब क्या, ओबीसी वाले, जनरल वाले, क्योंकि इस जो भर्ती प्रक्रिया में लगभग एक हज़ार सीटें देखा जाए तो दोस्तों पीएच वालों के लिए रिजर्व कर दी जाएगी दोस्तों, जैसा सेकंड काउंसलिंग में उनकी सीटों को हजम कर लिया गया था दोस्तों। भर्ती प्रक्रिया में है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में चार परसेंट रिजर्वेशन दिया जा रहा है हमारे विकलांग भाइयों को, लेकिन उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में दोस्तों ऐसा कहीं नहीं हुआ। उसी का जो रायता फैला था उसी को कवर करने के लिए माननीय योगी आदित्यनाथ जी ऐसा करने जा रहे हैं।